नमस्कार प्यारे बच्चों तो स्वागत है आपका एक बार फिर से PCB टुटोरियल के इस वीडियो प्लेटफोर्म पर तो यहां पर हम लोग इलेक्ट्रो स्टैट में आज लेक्षर नूमर 6 की बात करेंगे लेक्षर नूमर 5 तक बात हो चुके थी और आप आगे बात करेंग तो हम लोग लेक्षर नूमर 5 तक अगर आपको याद हो तो हम लोग इलेक्ट्रिक फोर्स और जोकी कुलम्सलाओ के नाम से था और सुपर पोजिशन प्रिंस्पल इन सबकी स्टैडी कर चुके थे और उन पर आधारित नुमेरिकल एप्लिकेशन को भी देख लिए थे तो आगे हम लोग फिल कॉंसेट पर आते हैं तो फिल कॉंसेट को ॉब्रोडर वे में ऐसे काम का है उसको थोड़ा सव देख लिए पहले फिर फिर हम लग इलेक्रिक फिल्ट पर एस्पेस ली चलेंगे तो देखिए तीन तरह एक कांजर्वेटिव फिल्ट्स कशिक्व पॉटेंसिल जो हम लोग आगे आने वाले पढ़ेंगे लेक्षर या उसके बाद के लेक्षर में देखेंगे उसको तो फिलाल तो आप फिल्ट को समझें तो तीन तरह के फिल्ट में आपको यहां पर पढ़ने होंगे एक जो आप पहले ही 11 फिल्ट आप याद करिए दूसरा यहां पर और तीसरा यहीं त्रेंट क्लास में आपको मैंगनेटिक फिल्ट जो आगे बताया जाएगा सब्सक्राइब के बारे में में फिल्ट के ख़िए इंकी कुछ पिशेस्ताह की देखिए और यहां पर इसमें जो है स्मेरेंटी पर ध्यानक्राइघ के आपको तो एक ही तरह के नेचर को सो करते हैं लेकिन सिम्लाइटी के साथ साथ क्या बेसिक डिफ्रेंसेस हैं उनको भी ध्यान में रखिए पहली बात तो जो भी है यहां पर चाहिए ग्रेविटेशनल हो चाहिए वह सबके सब हैक्टर क्वांटिटी होंगे ठीक है तो मतलब इसके प चारो ओर मौजूद होगा प्रेजेंट एरांड एनी मस्स कोई भी मासिव बाडी है तो उसके चारो और जो भी है वहां पर आपको मौजूद होगा कौन ग्रेविटेशनल फिल्ड उसी तरह से इलेक्रिक फिल्ड कहां मौजूद होगा तो इट विल प्रिजेंट स्राउंदिंग में चारव तरफ आपको क्या मौझूद रहेगा इलेक्ट्रिक मौझूद रहेगा इसी मेंगनेटिक फिल्ड तो मास्क के सर्फिल्ड इसा नहीं है जरूरी नहीं मास के स्रफिल्ड में बेचल मस्ट सकता तो आप कह सकते हो कहां चलो चाल्ज बॉड है तो इसमें होगा है तो मैस्ट की वाजे से ग्र्विटेश्नल और चार्ज की वज़य से एलेक्ट्रिक थैस्टाइगा है तो चार्ज के सरॉडर्णिंग में कह सकते हैं कि इसरों मौत ने जो उना मिलसित नहीं आधके estar황 का इसमीट मिले यह नहीं है हला के शलीए लदा हैए तो आप native एकर कोई बोलता है कि मैंनेटिक सब्सक्राइब करें लेकिन फिर भी हम लोग मैक्रोस्कोपिक लेवल पर उसका एंसर कर सकते हैं कि मैंने चार्ज या चार्ज के स्राइब लेकिन यह मैक्रोस्कोपिक लेवल पर होगा कोई आप इसकी वैल्यू जैसी होगी वैसी बहुत ज्यादा वैल्यू होगी ऐसा नहीं है तो यह सची साजाय में रखना है लेकिन हां मार्स के स्राइब स्राइब में अगर कोई न्यूट्रल बोडी हो गया तो उसके स्राइब में कभी भी इना तो इलेक्टिक फिल्ड मुझेगा और मैग्नेटिक फिल्ड जो है उसको भी हम लोग इन जेनरल देखें तो नेगलेक्ट्री करेंगे चलिए आगे लेक्शन इस आल्वेज टुआस तो इस पॉइंट से इस मास को मिलाने वाला जो लाइन होगा तो इसी मास की तरफ इसको एक तरफ से रेडियली इंवार्ट मी बोलते हैं तो यह अंदर की तरफ आता है यहां दोना चाहिए आपको जबकि यहां इलेक्ट्री में जो डायरेक्शन की बात करेंगे हम लोग यहां पर आएगा अवे फ्रॉम पॉजिटिव चार्ज अगर पॉजिटिव चार्ज है तो फिर यहां पर अवे डिडियली आउटवर्ट चलाएगा वेरेश त्वार्श निगेटिव चार्ज और अगर यह बगेटिव चार्ज है कहीं पर यहां पर निगेटिव चार्ज है और इस पॉइंट पे निकालना myself तो हो जाएगा आउटवर्ट यह मानते वे इक पॉइंट चार्ज यह और इसके बाद रहेघर यह तो हो जाएगा तो इसमें दो तरह से direction आपको आएंगे आपको एक बाहर की तरफ भी आएगा एक अंदर की तरफ भी आएगा पॉस्टिव है तो बाहर की तरफ निगेटिव है तो अंदर की तरफ याद रखिएगा यहां पी उसी तरह की बात होगी अगर नॉर्थ पोल की बात करेंगे तो आउट बाट सब्सक्राइब आएगा जो फोर्स है और जो आपने पढ़ा है अभी हाली में जो फोर्स पढ़ा उसका फिल्ट के साथ बढ़ा ही एकदम एबसॉल्यूत रिलेश्टन है इसी प्रपोर्शनल तू इमपर फिल्ट यहां उसी तरह से लेक्रिक फोर्स इस प्रपोर्शनल तू इल्यक्रिक फिल्ट यहां भी जो प्रकोर्शनल टी का mb तो यहांपर आम इशन नहीं है सब dasब करते हैं मपदने धश्चन understood healing energy को यहां कहते है एंख करेंगा और कोगा इस वही को दिछायागे synthesis पर की तरफ से को बलते हैं कि यहां पर निकालनां पर एलेक्ट्रिक फोर्स निकालना है बना पर कितना चार्ज है यहां पर काम करेगा पर सबस्क्रीया हुआ एलियूद कि ब लगने वाला वेल्यू होगा और यहां पर यहां पर यहां पर आपको बहुत अच्छे से रहाल में रखना होगा कि कोई भी कंजर्वेटिक यहां पर आपको आपको यहां लीग-डीट की वेल्यू- ऊप्डोगेजिट भी यहां पराई Region की फैल्व की वैल्यूते अभी झ पाल मुल्य कर लुएट को दिंग दो ठीक है इसको क्या बोलते है निगेटिव ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ग्रेडियन्ट पोटेंशियल ग्रेडियन्ट एक तरह से नाम होता है जब आप डिस्टेंस के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशियेट करते है तो इसको ग्रेडियन्ट टाम लिया जाता है तो यहां पर हम यही कहेंगे negative gravitational potential gradient is equal to field strength उसी तरह से यहाँ पर electric field इसकी value सिधा सिधा इस तरह से equal to minus of dv by dr इस तरह से लिखा जायागा मतलब negative electric potential gradient negative electric potential gradient is equal to electric field strength और उसी तरह से यहाँ पर भी जोरत पड़ेगी तो हम लोग field strength B को minus of dv by dr लिखा करेंगे तो negative potential gradient is equal to field strength यहाँ पर लागू रहती है अगर आप r को x के direction में लेकर चलोगे तो यह x बन जाएगा मतलब की चुकि आपने क्या पड़ा फिल्ड एक वेक्टर quantity तो वेक्टर quantity है तो हाँ पर e x e y e z तो अगर x की तरफ निकालना है तो x के respect में दिखाया कि यहां पर similarities क्या है और थोड़ा थोड़ा क्या इसमें अंतर भी है तो मैंने आपको समझाया अब हम डिटेल में बात करेंगे electric field के बारे में तो आईए देखते हैं तो आईए समझते हैं details about electric field the reason या space surrounding any charge या charged body in which any other charged body experiences the electric force on itself is known as electric field मतलब क्या कहने का हुआ कि अगर कोई charged body है हमारे पास जैसे मान के चलिए हमने यहां पर एक charge body बनाया जो plus nature का है ठीक है आप दिख सकते हैं plus nature का है तो इसके surrounding में कहीं भी space में कहीं किसी भी दूसरे जगह अगर एक दूसरा चार्ज को लाया जाए दूसरा चार्ज को यहां पर हम लोग रखते हैं ठीक है मानलों यह small q amount का प्लस चार्ज रखा हमने अग यह capital q का प्लस चार्ज पहले से यहां पर है ठीक है तो क्या होगा इसके surrounding में अगर आपने कहीं भी सब्सक्राइब यहां से काफी दूर दूर इंफानाइट डिस्टेंस तक जाएगी तो उसी तरह से कहीं पर भी कोई चार्ज हो रहा है यहां चार्ज है वहाँ पर तो उसका जो इलेक्ट्रिक फिल्ड आएगा वह ठीकली इंफानाइट डिस्टेंस तक मौजूद रहेगा अब हम कहीं भी दूसरा चार्ज पार्टिकल ला करके वहाँ पर रखेंगे तो क्या होगा इनके बीच में इंट्रेक्शन होगा तो हम कहेंगे भी यह आपने क्या किया इसके स्रॉंडिंग में एक फिल्ड यहां पर मौजूद रखा हुआ है तो उसी करने रीजन या स्पे यह अपने उपर एक एक फोर्स महसूस करता है तो यह ही कहलाएगा एलेक्रिक फिल्ड तो अब यहां पर जैसे पॉजिटिव चार्ज है तो इसके सरॉंडिंग में कहीं भी रख दिया तो यह क्या करेगा यहां पर एक एलेक्ट्रोस्ट्राटिक् फोर्स और वह पुर्ड प्लास चार्ज अगर है तो जो फिल्ट का डारेक्शन होगा वो भी किदर होगा अवे हो जाएगा अगर यह मैनस होता तो यहां पर फिल्ट का डारेक्शन भी इधर ही होगा तो इसने फोर्स जो एक्सप्रियेंस किया यहां पर फिल्ट का स्ट्रेंथ हो गया है तो हम लिखेंगे क्यू इंटू यह अगर मानके चलिए कि पॉइंट पर आपने रखा हुआ है तो फिल्ट एट पी और यहां भी हम पी लगा सकते हैं ठीक है बहुत ही सिंपल है अब इस इपी को कैसे लाएंगे तो इसके लिए यह बराबर क्या है वी अग्या है घए जो हो गया हो गया क्यों इंटू इंटू उपी हो गया और इंटु लिखने मडाइ यहां से क्या देखते हैं स्मॉल क्यू कैंशल हो गया तो यह जो ही पी है ना यह कितना आजएगा 1 by 4 by epsilon not q upon r square इस तक रहे हैं यहीं Electric field का formula भी है ठीक है कोई भी point charge अगर कहीं रखा रहा हुआ है तो उससे r distance पर electric field की जो value आएगी electric field के strength की value उसको हम लोग कैसे लिखेंगे तो 1 by 4 by epsilon not q upon r square ठीक है और इसको हम लोग डिफाइन भी कैसे कर सकते हैं यहाँ पर सिधा-सिधा देखो आप यह चीज़ देखो अगर यहाँ पर अगर यहां से इस्ट्रेंथ का डिफनेशन क्या बनेगा कि कि अगर यूनिट पॉजिटिव चार्ज को किसी जगह पर रखा जाए जहां जिस जगह पर आपको फिल्ड निकालना है जैसे से दूर जाएंगे उस फिल्ड की स्ट्रेंथ कम होती जाएगी जैसे से पास आएंगे बढ़ती जाएगी तो अगर आप आप तो निकालने के लिए आपको क्या डिफनेशन देना है तो देना है कि जिस जगह पर हम पॉजिट पॉजिटिव चार्ज को अगर रखे य देखिए अगर स्मॉल की वन यूनिट हमने काय दिया तो आपने आप फी कनवर्ट हो जाएगा इपी में तो जो भी फोर्स की वैल्यू होगी ऑन डाट यूनिट चार्ज एड़ पर्टिकुलर क्वाइंट वही क्या हो जाएगा फिल्ड स्ट्रेंथ तो इसी बात को लिख तो क्या है यह एडिए फॉर्स एक्सपिरियेंश बाई यूनिट पॉजिटिव चार्ज प्लेस्ट एड एनी पॉइंट इन्डा इलेक्ट्रिक फिल्ड जैसे इस चार्ज के सब जगाए तो आगे अब हमको इसी पॉइंट पर इल्ले की वहलू निकाल लिख लेंगे यहां पर अगर unit positive charge को रखा जाता तो वो जितना force electric force को experience करता वही value हो जाती उस point पर का electric field तो वही लिखा वाइद है electric force experience by unit positive charge placed at any point in the electric field present electric field present is known as electric field strength या intensity at that point अब इस P point पर हमने अगर mathematically देखना चाहे है कि फिल्ट की value क्या होगी तभी निकाला था 1 by 4 पाइपसेल नॉट capital Q यह जो इसकी value है डिवाइड आल स्कॉर्ड पर प्लस है तो यह क्या होगा और अगर मैनस है तो इस point पर क्या होगा इस तरह ठीक है न तो अपनी तरफ आएगा पोजिटिव है तो अपने से दूर जाएग रहे फिल्ट की value हमेसा इतनी एह निए और मैं यहाँ पर एक कोई भी प्लस स्मॉल क्यू रहेगी और डैरेक्शन भी और माइनस क्यू भी रख देता हूं तो भी फिल्ट की value यही रहेगी और direction यही रहेगी याद रहे यह जो आपने फिल्ट की value देखी ना इस field की value को कोई मतलब नहीं है कि इस point पर कोई charge मौजूद है या मौजूद नहीं है इस बात को अच्छी तरह से समझ लीजिए ना तो इसके electric field के direction को कोई मतलब है इस बात से कि यहां पर charge मौजूद है या नहीं है और ना ही उसके magnitude को कोई मतलब है कि यहाँ पर कोई charge है कि नहीं है समझे इस बात को इस point पर कोई charge रहे या ना रहे electric field की value और उसकी direction यही होनी है always अगर आपने यहाँ पर charge रखा हुआ है तो भी यही रहेगा चाहे वो charge plus हो चाहे वो charge minus हो कोई फरक नहीं पर दाना तो magnitude में ना तो direction में याद रखेगा अगसर यहां पर मैंने देखा है कि बच्चे लोग को बोलेंगे कि बताओ यहां पर मैंने plus क्यूं रख दिया फिल्ट की value बता देंगे इतना और direction में पुछता हो तो direction भी बोलेंगे प्लस प्लस होगा इधर होगा तो बता देते हैं लेकिन यहां पर क्या करूंगा minus रख देंगे लेकिन कहेंगे सर अब direction बदल जाएगा क्यों क्योंकि यह प्लस इस मैनस को एड्रेट कर लेगा इसलिए जी नहीं ऐसी बात नहीं है आप की बात बोल रहे हो ना हम आप से पूछेंगे कि फोर्स इस तरफ लग रहा है अभी तो मैं इस पॉइंट पर सिर फिल्ट की बात कर रहा हूं ठीक है तो फिल्ट क हाज रहेगा तो जो फॉर्स होता है न हमने क्या लिखा बुक्यু पो इस में थ्यान देना अगर यह क्यों के वैल्लीू पॉजिटिब हुई अगर क्यों की वैल्यू पॉजिटिबल मिदीनि तो जो भी इल्दि पांडैयक्शन है और फोर्स का डा टायरेक्श्यं यह admiration यह तो फोर्स का डायरेक्शन और फिल्ड का डायरेक्शन अपोजिट हो जाते हैं ठीक है फिल्ड इधर लग रहा है उसके अपोजिट में आपको फोर्स लगेगा यह बात ध्यान में रखिएगा तो मैं क्या करता हूं यहां पर इसको दिखा देता हूं ताकि आपको डायरेक्शन की बात हो रही है थो थोड़ा अच्छे से पता चले यह देखिए और यहीं पर लिख देता हूं इफ क्यू इस निगेटिव तो फिर जो आपका फोर्स का डायरेक्शन है वह एंटी पैरलल या अपोजिट कह सकते है थिक है एंटी पैरलल या अपोजिट अपोजिट टू एलेक्रिक तो मतलब क्या होगा कि अगर मैं यहां पर प्लस चार्ज रखता हूं तो इस पर जो लगने वाला फोर्स होगा वह उसी डायरेक्शन में जाएगा और अगर मैं यहां पर माइनस रखता हूं तो फिर यह फोर्स इधर ना होकर के इस तरह आपका लगेगा लेकिन का डारेक्शन पहले भी उधर था अभी उधर ही गएगा ओके यही बात यहां भी लागू होगी अगर यहां पर मैं एक प्लस क्यों रखता हूं तो उस पर जो फोर्स होगा इस तरह के डारेक्शन को कोई मतलब नहीं है कि इस पॉइंट पर आप फिल निकाल रहे हो वहां पर कोई चार्ज मौजूद है अथ्वा नहीं है ना वेदर देर इस एनी चार्ज प्रिजेंट अधर पॉइंट और नॉट फिल्ट प्लस है तो आल्वेज अवे होगा माइनस है तो सब्सक्राइब कि यह बहुत इंपोर्डेंट बात किसी भी भूक में धंग से मैंसन नहीं किया और बच्चे वहां पर कंफ्यूज करते रहते हैं तो इसको अच्छी तरह से समझ लिए प्लस है तो इस जगह पर अवे और मैनस है तो इस जगह पर प्वाट्स का डिरेक्शन सब्सक्राइब को अधिकत नहीं है बच्चों को यह याद रहता है क्योंकि हमने जो इसको फार्मूला को लाया वो कुलम्स लाह से लाया और पॉर्स की वेली लिखी थी उसलिए वह यह जो भी फार्मूला अपने फिल्ट का ही लिखा है यहां पर चाहो तो लिख सकते हैं वाली पॉइंट चार्ज अली ठीक है चली यह बात है हो गई अब इसमें छोड़ा से एक एक जापल देखें आप जैसे हमने खाहा कि एक प्लस क्यू चार्ज यहां पर है एक माइनस क्यू चार्ज यहां पर है इनके बीच की दूरी हो और यह तरह यह प्लस की बज़से मैंने बताया आपको कि यहां पर अफे ओगा तीक है अब हो गया प्लस की बज़से यहां पर आपको अपनी तरफ आएगा तो उसी तरफ चला जाएगे तो यहां पर क्या होगे दोनों उधर ही चलागे तो हम यहां पर लिख सकते हैं 2E और क्यू के वज़ए से तो क्यू लिख देता हूं ठीक है जहां EQ क्या है तो 1 by 4Pi Epsilon 0 और Q by दिस्टेंस और दुनों तरफ से था और यह किस तरफ जा रहा है तो आप समझ सकते हैं कि इस तरफ जा रहा है तो अगर मैं इसको इधर X डिरेक्शन के दू तो आई के अप लगा के आप लिख सकते हो है ना वैक्टर में आ जाए गई तो ऐसे दिखा जा सकते हैं बहुत मैंने कर दिया ठीक है अब देखो तो बीच में रखते हैं कई पर कितर हो जाएगा इस माइनस की वजए से यहां पर टू आट्स इसकी तरफ हो गया और इस प्लस की वजए से इस जगह पर तो यहां से अवे दूर जाना है तो इधर ही आ जाएंगे ना यहां भी इस तरफ आजाएगा तो वही रहेगी जहां एक्यू की वैल्यू में बस यहां पर माइनस आजएगा सही बात है इस तरफ आएंगे तो इनिट वेक्टर होगा ना इधर का माइनस आई और इधर का कौन था प्लस आए ऐसे इस सही बात चलिए अब अगर दोनों तरफ प्लस रख दू अगर मैं इधर को कर दूं माइनस इधर भी हो गया मैनस तब क्या होगा इस माइनस की वज़े से यहां पर इसकी तरफ आएगा और इस माइनस की वज़े से यहां पर उसकी तरफ चला जाएगा तो इस तरह से बहुत चारे एक्जांपल आपको लिखे जा सकते हैं को भी जैसे इस तरह से एक ट्रैंगल दे दिया यहां पर प्लस क्यूग यहां मैन तो मैंने आपको बताया कि इस जगह पर आप पूछ रहे ऊंपर रहे कोई फेरक नहीं पड़ेगा तो चाहें आप यहां पर प्लस सद्सक्राइब को यहां पर देखने में लगता होगा और माइनस प्लस होगा नहीं अट्रक्शन तो यहां पर यहां पर मैनस की भी होता तो फिल्ड की बात कर रहे तो इसकी वज़े से यहां पर फोर्स होता तो वह आगर है तो उस साइट चला जाएगा तब कहेंगे मैनस मैनस को रिपल्सन हो गया सब्सक्राइब की बात है इसलिए यहां पर चार्ज रहे ना रहे कोई फरक ने चार्ज रहेगा तो इसकी वज़े से मैनस था तो मैनस की तरफ आ गया और यह प्लस था यहां से दूर हो जाएगा और अगर आपने यह क्यूक से 60 दे रखा है तो यहां पर क्या होगा न गुवर डून दिया है जो फिल्ट की यहां पर बनेगी यहां पर बनेगी संसेम बनेगी 120 है तो ठीक सिक्स्टी डिग्री लेकर के इस तरह आजाएगा और यहां पर आप एक क्या लिख सकते हैं तो एक चाज की विज़ा से क्यू बाइ और यह दिस्टेंस आपको जो की कोश्चिन में दिया हुआ रहे है आर दे रहा हूं में यहां अगर यह देता तो लिखते ठीक है यह देता चलो मैं लिखी दूँ तो इन वेक्टर फॉर्म अगर यह पी पॉइंट हुआ यह इपी का डिरेक्शन हो गया ऐसे और यह इपी का मैंगिचूड हो गया यहां पर और एपी अगर वेक्टर फॉर्म में मेरे को लिखना है तो मैं लिखूंगा इपी कॉस सिक्स्टी यह जाएगा तो साइन सिक्स्टी माइनस जे की तरफ ठीक है इसका माइनस में यहां लिख चुका हूं इसको मैं यहां पर लिख सकते हैं यहां पर दिया हुआ ठीक है यह हो गया आपका वेक्टर फॉर्म में लिख से बहुत सारे छोटे मोटे एक्जामपल को आप फिल्ड के मामले में सौल कर सकते हैं ठीक है तो यह वीडियो था आपका बेसिक इंट्रोडक्शन एवाट फिल्ड कॉंसेट ठीक है अब नेक्स लेक्टर में हम लोग फिल्ड का जो ब्रॉडर यहां पर एप्लिकेशन से उसको दिख प्लिड कर दो आपival कर दो कर दो एक हम घफगर ज lot पिल्सकूरा सब कर दोको फिल्सकाल में पर आपका उल्सकाल में हम सुटर ब्रॉब